जी मेरे नाम विकाश कुमार, मैं डैली से हूँ और मेरे को लाए हो मा कुछ 10-12 साल से था, सबसे पहले मैंने 4-5 साल आयरुवेदा ट्राइ किया आयरुवेदा में क्या करता था? आयरुवेदा में पशनार गूगल और कुछ दूसरी गोलिया थी प्रिदिकावटी और आरुग्यवर्दनी और कुछ उन्होंने मालिश के लिए बुलावा था कि इन पर खूब मालिश करनी है और यह थोड़ा टाइम लेगा मालिश क्या करनी किस चीज की मालिश थी? नीम के तेल की जैदून के तेल की उसे मालिश करनी थी ताकि वो जो मसल्स हो जाया और फिर घुलेगा ऐसा ऐसा बोला था तो आसे घुल गए आपके थोड़ा साइस में पड़े हो गए फिर चार से पांस साल बाब फिर मैंने किसी के सजेशन पर होमिपैतिक ट्राई करा हो जाया करीया और ड्रॉप्स होते थे जो सुबा खाली पेट पहले और फिर आदा घंटे बाद फिर खाना खा सकते फिर दिन में थी फिर मेडिसन चार बार लेनी थी दिन में और लेकिन फुछ जचा नी थी फिर मैंने डॉक्टर आशिर सर का यूट्यूब पे देखा दो सा अब थोड़ा मौका मिला तो मैंने फिर उनकी थू ये लाइपोमा निकाला और बहुत अच्छा लग रहा है बहुत लाइट फिल हो रहा है और कुछ बोला गया था कि लाइपोमा निकालने पर मल्टीपल हो जाएगा या कैंसर ऐसी कोई फिलिंग नी आरी है और मुसल सब तो ये किस ने बोला था ये निकालो में तो बहुत है कि अगर तुम ने लिकाला तो ये कैंसर में कनवर्ट हो जाएगा तो ये भी एक रीजन था कि मैं चाल आशे तो शरीर में कोई भी गांट ना निकालो कैंसर में किसी की ब्रेस्ट के अंदर गांट बन रही है कैंसर बन तो मुझे लगता है कि इतने थेन ही जितने बढ़ गए और फिर दो साल आपको फॉलो किया थोड़ी हिंमत बनाई की थोड़ा डर तो लगता ही है लेकिन अभी बहुत अच्छा लग रहा है जितना डर था उसके हिसाब से कैसा रहा प्रसेजर बिल्कुल डरनी की जरूरत ही बिलकुल जरूरत नी है बिलकुल अराम से बहुत अची तरीके से आप लैकॉमा की निकालते हैं सबसे अच्छा समझाते बहुत अच्छा है इस सामने वाले को पता हों कैसा जो जो गुशे कर रहे थे अगर कोई अप और यहा जाएंगे घुल जाएंगे ऐसा नहीं है उल्टालाइकोमा इतने हाड हो जाएंगे कि जब उसको अपरेट किया जाएगा तो आप ही परिशान नहीं है तो रिक्वेस्ट है सब को सटेशन है कि ऑईल मसाज कभी मत कीज़ें जाएंगे जाएंगे तो निकालेंगे तो बन जाएगा बढ़ जाएंगे करके सब करना मैं यह थोंटालाइक ठक्राइब करा दे रांब जाएंगे अपने जरूरत किश के नहीं है अपैद करना रास्ते गाड़ी अपने आप से जाएंगे कुछ जरूरत ही नहीं है बिल्कुल moment बिल्कुल ठीक है. आपको क्या बोला था? के हात को क्या हो जाएगा अगर निकाला? बोला था पारलाइसिस हो जाएगा. अच्छा. बोला था अगर कराओ एक तो यह पारलाइसिस हो जाएगा और जहां से नॉट निकलेगा उसके पास यह मतलब अगर चार है तो यह आपके कुछ बारा तीरा हो जाएंगे एक ही जगह पर तो आपका multiple हो जाएगा गुच्छे बन जाएगे पैरलाइस के तो कोई feeling है ही रादर जो हाथ है वी लग रहे थे वो लाइट लग रहे तो what you suggest for your friends अगर किसी को लाएपाम है तो आशे सर के पास आईए उनसे बहतर बड़ी है डॉक्टर पूरी दुनिया में ही होगा और और कोई modalities उनको करना मतलब देखो निकालना is the only available modality उसके बारे में myths बहुत फेलाते हैं लोग जान भूज के कि उसको यह कर दें वो कर दें ऐसा वो तो दीरे दीरे body ने नेचर ने या गोलियों से कम हो जाना या तो वो cancer है तो फिर cancer की दवाएय चलते हैं वो बहुत भारी होती है और वो पुरे body कर cancer भी निकालती है और अंदर साथ के normal body के organ को भी खराब करती है बड़ हमको cancer को मरने से पेशन को बचाने के लिए बाकी और गन भी थोड़े डामेज होते हैं तो भी वो रिस्क लेना पड़ता है पड़ जिस चीज में दवाईयों का कोई असर ही नहीं है उसमें हम दवाईयां ले तो वह हम आप उस चीज को ठीक करी नहीं रहे और चीजों का अलग से नुक्सान क कि मेरे लाइपोमा बढ़ गए हैं अच्छी लेप था और उसमें 4-5 चीजे मिलाके थी नीम के बीज मूली के बीज और कुछ नाम नियाद है जड़ी पूटिया थी पीस के और वो पानी में मैल्ट करके लगानी थी और उसको 24 गंटे तक लग रहे है नहीं मेरे से मुश्क कुछ से फरक तो नहीं पड़ता उल्टा कुछ लगा नहीं बस ऐसा था कि बस पैसे खर्च हो गए तो अब यह निकाल के लग भी रहे कि इतनी टाइट चीज एक लेप से कैसे निकल सकती है अब तो खतम ही हो गया है तो इतनी हाट चीज एक अब थोड़ा लग रहा है कि ल पांच हपते में पांच मैने में हो सकती है और अब जो काम आपने पिछले आठ साल दस साल ग्यारा साल से लगे हुए थे वह आपका धाई गंटे का काम था है मालिश करना दवाईयां हर चारचर गंटे में तीन-तीन बार की दवाईयां आदि खाना में परहेज करना इसमें नौनविज नहीं खा सकते अईरवेदा में और होमेपैतिक में प्याज नहीं खा सकते वह बलते प्याज नहीं खाना और दस चीजे थी उनका हमारी तरफ से कोई परहेज बदा है आपकी तरफ से प्रहें कि जो मर्ची खाओ जो मर्ची खाओ जो मर्ची खाओ जो मर्ची ख पर आपको कोलेंगे कि अब तुम ने ये किया लिए इसलिए तुम ठीड़ तो लग रहा बहुत अच्छा डिसिजन था आपके पास आया और उसको रिमूव करा दिया क्योंकि जो बोला था हाथ नम हो जाएंगे, काम नहीं करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो अभी कुछ भी करा लीजिने से.